नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम Aapka Kanoon में। आपके साथ मैं हूं Abhilasha Pathak. भारत के संविधान ने देश के सभी नागरिकों को समान अधिकार दिए हैं। सम्मान और न्यायपूर्ण जीवन जीने का हक सभी को हमारे संविधान ने दिया है, लेकिन कई बार जानकारी के अभाव में लोगों को न्याय से वंचित रहना पड़ता है। लोगों तक न्याय की पहुंच बढ़े और उन्हें वांछित अधिकार मिल सके, इसके लिए सरकार Legal एड यानी मुफ्त कानूनी सहायता देती है। हमारे खास कार्यक्रम Aapka Kanoon में भी हम आपको आपके कानून से रूबरू कराएंगे। क्या हैं आपके अधिकार, कैसे पा सकते हैं आप न्याय और आपकी मदद के लिए सरकार ने क्या क्या प्रावधान किए हैं। हमारे साथ होंगे कानून जगत के एक्सपर्ट्स जो आपकी समस्याओं का समाधान आपको बताएंगे, आपको कानून के प्रति जागरूक करेंगे। अगर आपके साथ भी किसी तरह की नाइंसाफ़ी हो रही है या आपको आपका हक नहीं मिल पा रहा है या आप किसी कानून के बारे में जानना चाहते हैं तो हम आपको वो मंच देंगे जहां से आप कानून के जानकारों से सीधे संवाद कर आगे की राह तय कर सकते हैं। इसके लिए आप Rajya Sabha TV से जुड़े, हमें कॉल करें। हमारा नंबर है zero double one two three zero nine four zero one three और zero double one two three zero nine four zero one four. आप हमें मेल भी कीजिए, हमारा ईमेल आईडी है Aapka Kanoon dot R S T V at the rate Gmail dot com. और इसके अलावा यूट्यूब और ट्विटर के ज़रिए भी आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। आपने कुछ नहीं किया, आपने तो बस whatsapp पर एक मैसेज या वीडियो या तस्वीर फॉरवर्ड कर दिया। आपने कुछ नहीं किया, आपने तो बस फेसबुक पर एक वीडियो शेयर और लाइक कर दिया। आपने तो कुछ नहीं किया, बस ट्विटर पर अपनी भावना ही व्यक्त की। लेकिन सोचिए अगर आपके social media पर साझा किए हुए content से किसी की भावना को ठेस पहुंचे, किसी की भावनाएं इतनी भड़के कि वो हिंसा पर उतारू हो जाएं, कानून हाथ में ले लें। social media पर गैर जिम्मेदाराना हरकत कानूनन अपराध है। आज हम बात करेंगे social media पर भड़काऊ सामग्री की। एक यूजर के तौर पर आपकी जिम्मेदारी क्या है और ऐसे content देखने पर आपको क्या करना चाहिए, हमारा कानून क्या कहता है, I T act के तहत हमारी जिम्मेदारी क्या है social media पर, क्या ऐसी गलती करने पर जिससे कि भावनाओं को ठेस पहुंचे या कहीं से भी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खड़ी हो जाए, क्या हम उसके लिए जिम्मेदार होते हैं? जी हाँ, हम होते हैं। आज इसी पर चर्चा करेंगे। आप हमें कॉल कर सकते हैं कि social media को इस्तेमाल करते वक्त अगर आपके साथ ऐसा होता है, कहीं से भी आपको ऐसी जानकारी मिलती है कि गलत content साझा किए जा रहे हैं, तो आपको क्या कदम उठाना चाहिए वो भी हम आपको बताएंगे। हमारे साथ जो एक्सपर्ट्स जुड़े हैं उनसे आपको मिलवा दूं। स्टूडियो में हमारे साथ संजय के चड्ढा हैं, जो वरिष्ठ अधिवक्ता हैं सुप्रीम court से। स्वागत है संजय जी आपका। PK Malhotra हैं हमारे साथ, पूर्व सचिव कानून मंत्रालय से। उनसे समझने की कोशिश करेंगे कि कानून क्या कुछ कहता है, जिम्मेदारी किस तरह की हमारी है। और Cyber Expert Jiten Jain है हमारे साथ, जो विस्तार से आपको बताएंगे कि साइबर लॉ के तहत कैसे इन चीज़ों की निगरानी भी होती है और नियमन की ओर हम कैसे आगे बढ़ रहे हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। तो आ, सबसे पहले मैं आ, सर आपके पास आना चाहूँगी कि social media आज हमारी सबसे बड़ी ताकत है। चीन के बाद सबसे बड़े यूज़र कंट्री हम हैं, दूसरा स्थान है हमारा दुनिया में। लेकिन इसके साथ जो जिम्मेदारी है उसको हम कहीं ना कहीं भूल रहे हैं और ये देखने को मिलता है कि जो content डाला जाता है, जो भड़काऊ सामग्री social media पर मौजूद है, वो बड़ी घटनाओं को अंजाम दे देते हैं।
देखिए, social media आज की तारीख में कम्युनिकेशन का सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव मोड प्रूव हुआ है। ऐसा नहीं है कि पहले न्यूज़ लोगों तक नहीं पहुंचती थी, पहले लोगों तक न्यूज़ पहुंचने में बहुत समय लगता था। आज आप तुरंत कुछ भी न्यूज़ डालते हैं, चाहे वो सच्ची न्यूज़ है, फेक न्यूज़ है, या पीस डिस्टर्ब करने वाली है या पीस मेंटेन करने वाली है, शायद एक सेकंड के अंदर आप जो भी कन्वे करना चाहते हैं पूरी दुनिया को उसको कन्वे कर सकते हैं।
जी। हम्म।
एक बहुत ही स्ट्रांग माध्यम आज की तारीख में कम्युनिकेशन का social media हो गया है। और क्योंकि हमारे यहाँ इंटरनेट यूज़र हैं और टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट के साथ साथ इसका स्प्रेड जो है हर लेवल जो है, चाहे वो सीनियर लेवल है, चाहे वो upper state of the society है या lower state of the society है, आप हर व्यक्ति के पास एकदम पहुंच जाते हैं।
हम्म। हम्म।
टीवी और न्यूज़पेपर के चैनल से आपके पास न्यूज़ बाद में पहुंचती है, लेकिन वही न्यूज़ social media के माध्यम से आपके पास तुरंत पहुंच जाती है और तुरंत पहुंचने के बाद उसका जो इफेक्ट है एक आम आदमी के ऊपर बहुत तेज़ी से होता है।
जी। जी।
इसलिए इसको रेगुलेट और कंट्रोल करने की बहुत आवश्यकता है।
हम्म हम्म।
लोगों का ये कहना है कि शायद social media को कंट्रोल करके आप कहीं ना कहीं उनके मौलिक अधिकारों का हनन कर रहे हैं, जो सत्य नहीं है।
जी। हम्म।
अगर हम आर्टिकल उन्नीस की बात करते हैं, संविधान का आर्टिकल उन्नीस ए वन ए आपको freedom of speech and expression देता है, लेकिन वो freedom of speech and expression सिर्फ एक इंडिविजुअल का नहीं है, वो हर सिटीज़न का है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
क्योंकि वो हर सिटीज़न का है तो आपने जो अपने उस अधिकार को यूज़ करना है तो आप अपने उस अधिकार को इसी तरह से इस्तेमाल करिए कि दूसरे का freedom of speech and expression का जो राइट है उसका हनन ना हो, उसका दुरुपयोग ना हो।
जी। हम्म।
इसलिए संविधान निर्माताओं ने आर्टिकल उन्नीस क्लॉज टू के अंदर उसमें प्रावधान डाले गए कि अगर सरकार चाहे तो इस राइट को भी रेगुलेट कर सकती है और रेगुलेट कराने के लिए कानून बना सकती है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
लेकिन उसमें भी इस तरह का कानून नहीं बन सकता कि आपके राइट को, जो फंडामेंटल राइट है, पूरी तरह से रिस्ट्रिक्ट किया जाए। उसके लिए कुछ कारण उनमें डाले गए हैं, जैसे सॉवरेनिटी ऑफ स्टेट आपने मेंटेन करनी है, फॉरेन कंट्रीज के साथ अपने रिलेशन मेंटेन करने हैं, या आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिससे कि आप किसी ऑफेंस के लिए किसी को प्रवोक कर रहे हैं, इन चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए, या मान लीजिए डेफेमेशन से रिलेटेड है, इन चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए सरकार कानून बना सकती है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इस तरह के प्रावधान I P C में, इंडियन पीनल कोड में पहले से एग्जिस्ट करते हैं।
जी।
और उसके बाद क्योंकि अब social media की हम बात कर रहे हैं, Because एक नया माध्यम है जो पहले नहीं था, और इस नए माध्यम को कंट्रोल करने के लिए आपको एक नए कानून की आवश्यकता थी।
हम्म। हम्म। जी।
तो शुरुआत में information टेक्नोलॉजी Act दो हज़ार लाया गया, जिसमें पहले आप सिर्फ जो टेक्नोलॉजी के माध्यम से information जो है इंटरनेट के माध्यम से जो जाती उसका एक Legal रिकॉग्निशन दिया गया, और दो हज़ार आठ में उस कानून में अमेंडमेंट करके social media से रिलेटेड जो ऑफेंसेस हैं वो क्रिएट किए गए और उसके लिए प्रावधान किया गया कि उनका ट्रायल कैसे होगा, उनके लिए क्या पनिशमेंट होगा।
जी। अमेंडमेंट की। हम्म। जी।
मैं समझता हूँ ये समय की आवश्यकता थी। दो हज़ार में कानून बनाया गया, दो हज़ार आठ में उसमें अमेंडमेंट करके कुछ ऑफेंसेस क्रिएट किए गए ताकि social media का, इंटरनेट का दुरुपयोग ना हो।
हम्म। जी।
लेकिन उसको भी अब बारह साल हो चुके हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से चेंज हो रही है, उसका यूज़ के साथ साथ misuse भी हो रहा है।
हम्म। हम्म।
उस टेक्नोलॉजी का misuse ना हो उसके लिए अभी मैं समझता हूँ information टेक्नोलॉजी Act में और चेंजेस लाने की ज़रूरत है, और जब तक वो चेंजेस नहीं लाई जा सक लाई जाती कानून के द्वारा, मैं समझता हूँ आज भी सरकार के पास ऐसे अधिकार हैं कि उसी एग्जिस्टिंग कानून के अंदर वो rules बना करके और इसको रेगुलेट करके और और स्ट्रेंथन कर सकते हैं, ताकि जो social media का आज misuse हो रहा है कुछ लोगों द्वारा उसको रोका जा सके और जो इथोस और एक कल्चर हमारी सोसाइटी का है उसको मेंटेन किया जा सके।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी, जिन चुनौतियों की आपने बात की उस पर मैं संजय जी, अगर हम कानूनी तौर पे देखें तो कई मामले फेसबुक के, ट्विटर के आए और सुप्रीम court ने कई उसमें गाइडलाइंस भी दिए। जानकारी जहां तक साझा करने की बात आती है वहां पर उन्होंने ये भी कहा कि ये जो निजता का जो अधिकार है उसके तहत भी कई मामले आए। यहाँ पर जब एक यूज़र अपनी चीज़ें रखता है, फेसबुक, ट्विटर, ये तमाम कंपनियाँ जो हैं, लाइबिलिटी उनकी बनती है, यूज़र की बनती है, कैसे इसे कानूनी तौर पे कैसे समझें?
देखिए, ये एक बहुत अहम मुद्दा है आज। जैसा सर ने अभी बताया कि किस प्रकार से लॉ डायनेमिक होने की वजह से ग्रोथ करता हुआ आज you know I P C में प्रोविजंस हैं, अगर hate speech, अगर किसी भी तरीके से किसी को पब्लिक ऑर्डर, डिसेंसी, मॉरलिटी को अगर डिस्टर्ब करने के लिए कोई व्यक्ति कुछ ऐसे बातें करेगा और इस तरीके का किसी भी जेस्चर से या किसी भी तरीके से उसको स्प्रेड करने की कोशिश करेगा फेसबुक पे, ट्विटर पे या इंस्टाग्राम या और जो social
जी। हम्म। हम्म। जी।
मीडियम्स हैं उन पे अगर करेगा तो उसके रिपरकशंस उनको फेस करने पड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
सबसे पहली और अहम बात आपने जो बताया कि कौन इसके लिए लायबल होगा, क्योंकि on the other hand Facebook और यूट्यूब पे अगर है तो वो भी स्प्रेड कर रहे हैं, लेकिन चूंकि वो एकदम उनके द्वारा नहीं किया जा रहा है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
आपको एक मैं एक डाटा देता हूं, ये देखिए, फेसबुक ने अभी एक ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट दिया था, उसके हिसाब से उन्होंने तीन मिलियन जो फेसबुक पे पोस्ट थी उनको डिलीट किया क्योंकि वो हार्मफुल थे।
जी। जी।
इसी प्रकार यूट्यूब ने तकरीबन पच्चीस हजार के करीब उनको डिलीट किया पोस्ट को।
हम्म।
मैं एक बता रहा हूं, एक छोटी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बताने का प्रयास कर रहा हूं।
जी।
ये तो हुई बड़े स्तर की बात। अब जैसे कार्यक्रम की शुरुआत में आपने मेंशन किया था कि जो व्यक्ति ऐसी किसी पोस्ट को रिलीज करता है, पहली चीज, या उसको स्प्रेड करता है, उसको फॉरवर्ड करता है, क्या उसकी जिम्मेदारी होगी? जी हां, उसकी जिम्मेदारी होगी।
जी।
और आज ये बहुत आसान है, आपको ये ये जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं उनके लिए ये बिल्कुल मुश्किल नहीं है कि कहां से एक पोस्ट ओरिजिनेट हुआ है, इस चीज को ढूंढना ये कोई मुश्किल नहीं है।
हम्म। जी।
वो उस पर किसी भी पोस्ट को देख के अगर उसको ढूंढना चाहेंगे तो वो बड़ी परिपक्वता से उस व्यक्ति के पास पहुंच सकते हैं और उसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा जिस व्यक्ति ने इस तरह की पोस्ट प्रेषित की है और मासेस को भेजी है।
हम्म। हम्म। ये जो आपने बात कही कि ये पहुंचना मुश्किल नहीं है, हितेन, अब इसी पर हम आते हैं।
हाँ,
आप साइबर एक्सपर्ट हैं, पुलिस की नज़र इस वक्त भी जो जिस तरह की हालात बने हाल के दिनों में, अभी मॉनिटरिंग जो है वो लगातार हो रही है, इसलिए दर्शकों को भी हमें ये बताना बेहद ज़रूरी है कि आप जिम्मेदार बनिए, आपके प्रोफाइल की मॉनिटरिंग भी होती है। किस तरह से ये सब कुछ होता है, कैसे साइबर क्राइम डिपार्टमेंट इसमें किस तरह से एक्टिव होता है?
देखिए, दो चीज़ें हैं कि जब जब कभी भी social media मॉनिटरिंग का कोई टेंडर या कोई सवाल या इस तरह का प्रपोजल भारत सरकार की तरफ से आया, पूरे media के अंदर अभी छः महीने पहले भी जब था एम एच ए का प्रपोजल, बहुत बवाल हुआ कि ये तो हिटलर शाही की उस तरफ सरकार बढ़ रही है, social media के द्वारा लोगों पे जासूसी करना चाहती है, इस तरह के आरोप लगते रहे हैं।
जी। हम्म।
और बहुत बड़ा एक media का तबका ऐसा है जो इन डिबेट्स को इतना बढ़ावा देता है, जो कि एक तरफा डिबेट है और एक तरह से लोगों को उकसाने का भी कई बार काम होता है कि ये सरकार अब आपके ऊपर जासूसी रखेगी, हम लोकतंत्र खत्म हो रहा है, फ्री स्पीच खत्म हो रही है।
जी। हम्म।
और जो रियल इशू है, जो रियल जो सर ने भी बताया कि फ्री स्पीच फंडामेंटल Rights ये आपके खाली इंडिविजुअल का नहीं है, वो उससे इंडिविजुअल राइट से बड़ा सोसाइटी का कलेक्टिव राइट है।
हम्म। कलेक्टिव राइट है जी।
आपकी पर्सनल प्राइवेसी और जो नेशनल सिक्योरिटी का बैलेंस है उसकी डिबेट है, और वो डिबेट हमेशा न्यूट्रल, इन्फॉर्म्ड और फेयर होनी चाहिए।
हम्म।
अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे ही पहले कई ये तीन बार हुआ है पिछले तीन साल के अंदर, जब भी सरकार ने कहा कि हम ये फेक न्यूज़ फैली, पिछली बार अड़तालीस लोगों की मौत हो गई, जब ये कहा गया कोई बच्चे किडनैप कर रहा है उनको लिंच कर दिया गया, तो लोगों पे आरोप सरकार लोगों ने सरकार पे आरोप लगाया कि सरकार तो सो रही है, सरकार कुछ करती नहीं है, लोगों को ढूंढती नहीं है जो इस तरह की कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
और जब सरकार कहती है ठीक है अगर इस तरह की अफवाहें कोई फैला रहा है जहाँ पे पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब हो रहा है या सिक्योरिटी ऑफ स्टेट को चैलेंज किया जा रहा है या कश्मीर में फर्जी वीडियो फैलाए जा रहे हैं, तो हम social media को मॉनिटर करेंगे और ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे।
हम्म। जी।
और सरकार जब जैसी करने की कोशिश करती है, बात करती है, तो अब जासूसी के आरोप लगाते हैं। तो इधर कुआं उधर खाई वाली बात है।
बिल्कुल। जी।
लोगों को ये समझना होगा कि अगर सरकार एक कैमरा लगा रही है, अगर वो कैमरा आपके घर में आपके कमरों में लग रहा है तो वो जासूसी है, ये मानते हैं।
हम्म। जी।
अगर वो कैमरा एक सड़क पर लग रहा है, स्ट्रीट के ऊपर लग रहा है, ट्रैफिक वायलेशन ना हो, कोई रैश ड्राइविंग ना करे, आपकी safety के लिए, सुरक्षा के लिए, तो वो वो समाज की सुरक्षा के लिए, वो जासूसी नहीं है।
सुरक्षा के लिए। जी।
इसी तरह अगर सरकार ये कहती है कि मैं आपके whatsapp मैसेजेस पढ़ूंगा, मैं आपके पर्सनल चैट्स, मैं पर्सनल ईमेल पढ़ूंगा, तो वो दो हज़ार परसेंट जासूसी है।
हम्म। हम्म।
मगर अगर सरकार ये कहती है कि जो ओपन प्लेटफॉर्म्स हैं, फेसबुक, आपकी वॉल, आप चैट नहीं, आपकी वॉल, आपकी ट्विटर की फीड, आपके इंस्टाग्राम की वॉल के ऊपर जो आप ये content अगर उल्टे सीधे डालते हैं, अगर हम उसको मॉनिटर करेंगे, ये ओपन वॉल से आप डाली इसीलिए कि लोग देखें, ये ओपन सोर्स content है।
जी। हम्म। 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 कि लोग देखें। जी। हम्म।
जैसे आप सड़क पे पोस्टर चिपका रहे हैं, ओपन सोर्स content को मॉनिटर करने का हक पूरा का पूरा सरकार को है, इसमें किसी तरह की कोई जासूसी नहीं है।
बिल्कुल। जी।
तो लोगों को जैसे ही आप social media मॉनिटरिंग की हम बात करें तो दो फर्क है, क्लोज सोर्स content जो आपकी पर्सनल चैट्स हैं और ओपन सोर्स content जिससे आप लोगों को अफेक्ट कर सकते हैं।
हम्म। जी।
तो सरकार एक तो सिर्फ उसको मॉनिटर करने की बात कर रही है और अभी भी ये होगा, तो लोगों को सरकार का साथ देना चाहिए, सीधा सीधा उसके ऊपर सवाल ना उठे।
हम्म। देना चाहिए।
दूसरी बात
चलिए, हमारे साथ अब कॉलर्स जुड़ रहे हैं। हितेन, हम आगे और भी ज़्यादा साइबर एक्सपर्ट के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे इसमें काम होता है और जिम्मेदारी एक यूज़र की क्या बनती है। आप जितने भी कॉलर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनसे एक गुजारिश भी करना चाहूँगी कि जो भी सवाल आप रखिएगा बेहद संवेदनशील ढंग से रखिएगा, किसी भी तरह से कोई ऐसी बात ना आए जिससे किसी की भावना को ठेस पहुँचे, क्योंकि हमारी कोशिश यही है कि इस कार्यक्रम के ज़रिए हम ज़्यादा से ज़्यादा जिम्मेदार बने। हमारे साथ डी एस रावत जुड़ रहे हैं दिल्ली से। रावत जी, आप रखिए अपनी बात।
मैम, जैसे मेरे को फेक न्यूज आती रहती है whatsapp, फेसबुक पे, कहीं भी,
जी जी
तो इन पे कंप्लेंट करने के लिए क्या करना चाहिए, कैसे होगी?
जी बिल्कुल, आ, ये एक अहम सवाल है। चलिए जितेंद्र जी, मैं आप ही से पूछना चाहूँगी कि आ, जो फेक न्यूज़ और तरह तरह के जो कंटेंट्स आते हैं, अगर हम कंप्लेन करना चाहें तो हम क्या कर सकते हैं?
देखिए, अगर कोई hate speech का मामला है या कोई ऐसी रूमर है जो आ, कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा कर सकती है, तो आप मतलब बहुत सारे पुलिस के हेल्पलाइन और कुछ भी ना समझ में आए तो आप सौ नंबर के ऊपर भी फ़ोन करके इन्फॉर्म कर सकते हैं। अगर आपने फेसबुक के ऊपर अगर कोई ऐसा पोस्ट देखा या ट्विटर के ऊपर देखा है तो दोनों प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इमीडिएटली वहाँ पे उसको रिपोर्ट एज अब्यूज़ का ऑप्शन है, जहाँ पे आप बता सकते हैं कि ये रूमर है या hate speech है। अगर whatsapp पे भी कोई आपको ऐसा वीडियो वगैरह कुछ आया है ग्रुप के अंदर, तो आप जैसे ही उसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे आपको एक ऑप्शन आता है रिपोर्ट अब्यूज़। तो अगर आपको कोई फेक न्यूज़ या इन्फ्लेमेटरी content या डिफेमेटरी content इस तरह का आया है जो आपको लगता है गलत है या नहीं आना चाहिए, तो आप ऐसा ना खाली उसको आगे फॉरवर्ड ना करें, आप उसको रिपोर्ट भी करें ताकि उसको उस प्लेटफॉर्म से हटाया जाए। ये सबसे पहली जिम्मेदारी है। और अगर कोई बहुत ही ज़्यादा ऐसा वीडियो है कि कोई दंगे भड़काने वाला इस तरह का वीडियो, तो आप सौ नंबर पर पुलिस को भी इन्फॉर्म करें।
जी, एक मेल भी है हमारे पास, ये लिखते हैं हमें प्रेमलाल जगती इंदौर मध्य प्रदेश से। ये कह रहे हैं कि सर, अनजाने में यदि कोई content शेयर या लाइक हो जाए या हम उस content पे टैग हो जाएं, मान लीजिए बच्चे से ही गलती से हो जाए, मोबाइल नंबर या इंस्ट्रूमेंट है, तो क्या वो दोषी पाया जाएगा? ये अपनी लाइबिलिटी के बारे में जानना चाह रहे हैं।
देखिए देखिए एक क्रिमिनल लॉ का एक बहुत बड़ा प्रिंसिपल है जिसे कहते हैं मेंसरिया।
जी, मेंसरिया।
तो इंटेंशन बहुत महत्वपूर्ण है।
जी।
आपको जैसे ही उस चीज का पता चले कि आपने ये चीज ऐसे गलत टैग हो गए हैं या तो आप या आपसे गलत प्रेस होके वो दोबारा से आपके फेसबुक पे चला गया है, तो आप उसको इमीडिएटली डिलीट कीजिए, वो आपकी इंटेंशन को दिखाता है।
जी। हम्म।
और अगर कोई कार्यवाही होती है तो उसमें आप बता सकते हैं कि ऐसे हुआ था, और मुझे नहीं लगता कि ऐसी परिस्थिति में कोई गलत एक्शन आपके खिलाफ होगा।
हम्म।
और एक बात मैं जितेंद्र जी की बात में ऐड करना चाहूँगा, जैसे उन्होंने कहा कि हमें सहयोग करना चाहिए सरकार को, मैं बड़े स्पष्ट शब्दों से और बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये बताना चाहता हूँ कि आप ये समझ लीजिए कि सरकार का ये अधिकार है।
जी। जी। हम्म।
सुप्रीम court ने निजता वाला जो नौ जजेस का निर्णय था उसमें बड़ी परिपक्वता से ये कहा था कि क्या क्या अधिकार हैं और कहां कहां पे उनको एक्सेप्शंस हैं।
जी। हम्म।
तो ये एस्टेब्लिश्ड लॉ है।
क्लैरिटी है उसमें। जी।
सरकार अगर चाहेगी किसी किसी व्यक्ति ने गैर जिम्मेदारा तरीके से कोई काम किया है तो उसको वो पकड़ेगी।
हम्म।
अगर कोई चोरी करता है तो उसको पकड़ा जाता है, कोई क्राइम करता है तो उसको पकड़ा जाता है।
जी।
उसी स्पष्टता के साथ अगर आप किसी hate speech को रिलीज कर रहे हैं, किसी उसको स्प्रेड कर रहे हैं विद the intention motive कि उससे हार्म हो, तो सरकार आपको पकड़ेगी।
जी। हम्म।
और कानून अब बहुत जटिल है, तीन साल की सजा और लाखों रुपए का जुर्माना है।
जी।
ये बात हर व्यक्ति को जाननी चाहिए।
जी मल्होत्रा सर।
दोनों विद्वान पैनलिस्ट ने जो बात की है मैं उनसे सहमत हूँ, और इसमें मैं दो चीज़ें और जोड़ना चाहूँगा।
जी।
नंबर एक, जैसा कि इन्होंने कहा कि आप शिकायत करेंगे ताकि इन्वेस्टिगेशन हो जाए, एज ए सिटीज़न मेरी भी ये ड्यूटी बनती है कि अगर इस तरह की कोई media की न्यूज़ social media के थ्रू मेरे पास आई है, मैं उसको आगे फॉरवर्ड ना करूं।
हम्म।
ये एक मेरी एक जिम्मेवारी बन जाती है, एक ड्यूटी बन जाती है।
ना करो। हम्म। हम्म।
हम अक्सर बात करते हैं आ, आर्टिकल नाइनटीन की कि freedom of speech and expression है मेरे पास, बट उसी समय हमें यह भी याद रखना चाहिए कि वही संविधान जो मुझे कुछ अधिकार देता है, मुझे कुछ मेरे पास कुछ ड्यूटीज़ भी हैं।
जी। हम्म।
मैं आर्टिकल इक्यावन ए की बात करना चाहूँगा जिसके ऊपर फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जो हर सिटीज़न को फॉलो करनी है।
जी।
तो मैं समझता हूँ सिटीजन्स की भी ये ड्यूटी बनती है कि जब वो पुलिस को इन्फॉर्म करें तो वो ये भी देखें कि वो उसको फॉरवर्ड ना करें, ये उनकी एक ड्यूटी भी बनती है।
हम्म। हम्म।
और अगर उस ड्यूटीज़ का वायलेशन एज सच आज की तारीख में पनिशेबल नहीं है, लेकिन अगर हम समाज के अंदर एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाहते हैं कि जिस तरह की आजकल की सिचुएशन हो रही है उसको हम अवॉइड कर सकें, तो उसके लिए हमें अपनी ड्यूटीज़ का भी उतना ही ध्यान रखना पड़ेगा जितना हम अपने अधिकारों के बारे में बात करते हैं।
हम्म। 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 जी बिल्कुल। आ, हमारी सबसे बड़ी ताकत हमारी एकता ही है, तो कई लेकिन कई बार एक हल्की सी आंच हमें आग में झोंक देती है। नफरत और हिंसा की आग में आखिर कैसे हो जाता है ये सब कुछ? अफवाहों पर हम कैसे यकीन कर लेते हैं? उन झूठी और उकसाने वाली तस्वीरों और वीडियो से जिस पर लोग आंख मूंद कर यकीन कर लेते हैं, उससे बड़ा नुकसान होता है।
किसी भी content को लेकर लोगों की इमोशंस को इग्नाइट करने के लिए, और वो स्टेट स्पॉन्सर्ड भी होती है, बाहर से भी जनरेट होते हैं, इंडिया में भी होती है, पॉलिटिकल भी होती है, religious ग्रुप्स भी बनाते हैं, क्योंकि उनके एजेंडाज होते हैं और लोगों को ये पता नहीं होता। तो इसमें कई तरह के Fake content आते हैं, ट्रू content भी आते हैं, तो ऐसे आते हैं कि वो पुराना content है और आज की डेट में यूज़ होगा, तो आपको ऐसा लगा कि आज हुआ है। अभी जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा था कि अलीगढ़ में एक राइट हुआ था जिसमें एक बाहर का वीडियो यूज़ किया गया था, सीरिया का, जिसमें कुछ हिजाब पे लेडीज़ को पुलिस वाले परेशान कर रहे थे। अब इस तरह के वीडियोज़ यदि यहाँ पर वायरल होंगे तो लोग नहीं सोचते कि कहाँ का है, कैसा है, क्योंकि इतने क्लियर नहीं होते वीडियोस और तुरंत भावनाएं भड़कती हैं, रिएक्शन होता है, और जिस तरह का माहौल है आज की डेट में लोग ज़्यादा सोचते नहीं हैं। अच्छा, इसमें पब्लिक का यूज़ ग्रेप वाइन की तरह होता है। एक बंदा है जो चाहता है कि ये फैले और वो चार लोगों को तक पहुंचाएगा, चार whatsapp ग्रुप से वो पचास whatsapp ग्रुप तक पहुंचाएगा। सो लोगों को पता ही नहीं कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस कितने सीवियर हो सकते हैं। देखिए, इसमें काफ़ी स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस हैं। इंडियन I T act भी हमें इसके लिए रिस्ट्रिक्ट करता है कि आप किसी भी तरह का ऐसा content नहीं स्प्रेड कर सकते जो रिलीजियसली हेट्रेड फैलाए या किसी को डिफेम करे। इसके अलावा सेक्शन एक सौ तिरेपन ए भी है जो आपको इस तरह के content फैलाने से अदरवाइज भी रोकता है। Not only I T but किसी भी मीडियम में आप ऐसा नहीं कर सकते, आप पोस्टर भी नहीं लगा सकते। और उस पर जो पनिशमेंट है बहुत ज़्यादा सीवियर है, सेडिशन के चार्जेस लग जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें लोगों को पता नहीं है। लोग जब एक सिंपल सा whatsapp मैसेज देकर इन्फ्लुएंस होकर उसको फॉरवर्ड करते हैं चार ग्रुप्स में, उन्हें नहीं पता होता कि उसकी वजह से उन्हें तीन साल की जेल हो सकती है, हैवी पेनल्टीज हो सकती हैं, और इस हद तक होता है कि बेल भी ना मिले। एक इस तरह का कोई content था लखनऊ में, एक किसी माइनर ने शेयर कर दिया था, उसके ग्रुप में आया कोई religious हेट्रेड था, और उसको हम लोग, माइनर था, हम लोग महीने डेढ़ महीने तक उसकी बेल नहीं करा पाए थे। तो इस तरह के पनिशमेंट कई बार एक छोटी सी गलती इतना इस हद तक पहुंच जाती है कि आ, उसके कंसिक्वेंसेस बहुत बुरे होते हैं।
इस पर अभी एक कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, एस के खन्ना है हमारे साथ नोएडा से। खन्ना जी पूछिए आप अपना सवाल।
हाँ, मेरा सवाल ये था, पहले तो मैं thanks करना चाहता हूँ कि it's a very very important subject matter जो आपने अभी टीवी पे जो आप दिखा रहे हैं।
जी।
कई लोग हमारे जो मतलब उसमें ग्रुप में हैं वो यही कहते हैं कि हमें खन्ना साहब ये कैसे पता लगे कि ये जेन्युइन है कि नहीं है।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि जो हमें फॉरवर्ड होता है हमें लगता है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है, ये हम फॉरवर्ड कर देते हैं।
हम्म।
पहली बात तो ये है कि हमें उसकी जेन्युइनिटी का कैसे पता लगे। दूसरा ये है कि अगर हम फॉरवर्ड करते हैं, let's say that, तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ से शुरू होती है?
जी। हम्म। hmm. हम्म। जी।
मतलब सबकी, जितने भी लोग फॉरवर्ड कर रहे हैं सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है या the original जिसने इशू किया ये?
जी बिल्कुल। जितेंद्र जी,
इसमें कोई क्लैरिटी नहीं है प्लेटफॉर्म स्पेसिफिक है। मद्रास हाई court का एक दो साल पुराना Judgement है जहाँ पे उन्होंने कहा कि अगर आपने ओरिजिनल content पोस्ट किया है या अगर आपने उसको रीट्वीट या रीशेयर किया, दोनों के अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी और आपकी जिम्मेदारी बराबर है, आपको अंदर भेजा जा सकता है।
बना बन जाती है।
मगर मुझे लगता है वो Judgement भी ठीक नहीं है।
हम्म।
उसका रीज़न ये है कि बहुत बार ऐसा हुआ, और स्पेशली मुझे याद है ये जो यूपी में मुजफ्फराबाद साइड में दंगे, उसमें संगीत सोम का एक बहुत बड़ा इंसिडेंट था कि उन्होंने एक वीडियो शेयर कर दिया था, उसके लिए उनको जेल वगैरह डाला गया, सब कुछ हुआ।
जी जी।
और उस समय मैंने सवाल उठाया था कि अगर अगर एक व्यक्ति के शेयर करने पर हम इतनी बड़ी कार्रवाई कर रहे हैं तो उतनी औसतन कम से कम उतनी कार्रवाई जिसने ओरिजिनल content जिसने शेयर किया, मतलब अपलोड किया है, वो होना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
दूसरा इंटेंशन जो उन्होंने बताया कि बहुत बड़ी चीज़ है। कई बार जैसे आपने देखा होगा रोज़ सुबह मैसेज आते हैं कि अकबर महान राजा थे या अकबर चोर था, you know there are different interpretations of history, not everything.
हम्म। हम्म। Historical facts, जी एक मेल भी है कि हमारे पास इतने हिस्टोरिकल फैक्ट्स आते हैं फेसबुक पर, अगर उसमें भी अगर भावना आहत हो रही है तो क्या उसको शेयर करें या ना करें?
हाँ, so we have to understand, we have to we have to very be very careful that inflammatory content, भड़काऊ content, डिफेमेटरी content, अपमान करने वाला या आपत्तिजनक content और फेक न्यूज़, ये तीनों चीज़ें अलग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
भड़काऊ भाषण में तो जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा सख्त होनी चाहिए और सज़ा मिलनी भी चाहिए।
हम्म। जी।
जो डिफेमेटरी content है मुझे लगता है वो you should leave it to the courts of law, क्योंकि ये तो फ्री स्पीच के मायने के अंदर है तो हर आदमी।
हम्म।
तीसरा, सुबह जो आपको ये आयुर्वेद के नुस्खे आ रहे हैं या डिफरेंट इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री, ये सब फेक न्यूज़ नहीं है।
जी।
फेक न्यूज़ मेरे हिसाब से वो है जो क्लियर ऑब्जेक्टिव के साथ एज अ संगठित तरीके से एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव पर चुनाव को मैनिपुलेट करने के लिए, भावनाएं भड़काने के लिए जो उस तरह का content है, मुझे लगता है वो फेक न्यूज़ की कैटेगरी के अंदर आता है।
हम्म। जी। जी। जी।
और हमें बहुत केयरफुल होना चाहिए कि ऐसा नहीं हो कि सुबह आपको किसी ने बोला तुलसी पीने से तबीयत ठीक होगी और आपने एफ I R कर दी कि नहीं मेरा नहीं ठीक हो। ये फेक, मतलब you know it's a very subjective definition.
ji ji ये हाँ, एक Logic बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत है इसमें।
जो खन्ना जी ने बात कही उसमें मैं एडिशन और थोड़ी स्पष्टता देना का प्रयास करूंगा।
जी।
वो ये है कि अगर आप इस तरह का जो फेक या जो, जो कि आपत्तिजनक चीज़ आप प्रेषित कर रहे हैं लोगों को, तो आपकी जिम्मेवारी बनती है।
हम्म हम्म हम्म
और कानून की व्यवस्था ये है आज तक, अभी तक जो जजमेंट्स के थ्रू हम लोग कह रहे हैं, वेरियस हाई कोर्ट्स के जजमेंट्स हैं जो ये कहते हैं कि जनरेट करने वाला और स्प्रेड करने वाला दोनों इक्वली लायबल हैं, व्यवस्था ये है।
हम्म जी हम्म जी।
तो ये बहुत बड़ा दायित्व आ जाता है, जैसे सर मल्होत्रा साहब ने कहा कि ये बहुत बड़ा आपकी जिम्मेवारी है, you have to.
हम्म चर्चा हम बढ़ाते रहेंगे। कॉलर सतीश जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सतीश जी, रखिए आप अपनी बात।
मेरा एक क्वेश्चन है कि कौन सा hate speech को डिफाइन हम लोग करेंगे कि ये hate speech की कैटेगरी में आता है?
हम्म
कि हर एक इंडिविजुअल का अपना अपना कंक्लूजन होता है कि ये hate speech है या नहीं स्पीच है।
हम्म
वो कोई बोलता है नहीं ये तो नॉर्मल सा स्पीच था, इसको कोई hate speech में नहीं डाला जाता है।
जी, ये मल्होत्रा सर जी, कैसे हम ये समझें कि ये hate स्पीच है?
तो देखते हैं कि उसी को हम लोग कोई दूसरा बंदा उसको hate speech कंसीडर करता है। सेकेंड वन है मेरा क्वेश्चन ये कि इतना सेकेंड क्वेश्चन।
सत... बिल्कुल सतीश जी। जी
सतीश जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न उठाया है और मैं समझता हूँ इसके ऊपर कोई स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस अभी तक ना तो हमारे सामने आई हैं, ना ही कोई उसकी डेफिनेशन आई है, लेकिन जुडिशियल डिसीजंस के माध्यम से समय समय पर इसके ऊपर हमारे पास डिसीजंस आते रहे हैं कि ये hate speech में फॉल करेगा या नहीं करेगा। ऑफ कोर्स इसके ऊपर क्लैरिटी लाने की ज़रूरत है। हो सकता है कि एक पर्टिकुलर सर्कमस्टांस में हम ये कहें कि ये एक व्यक्ति सोचता है कि ये hate speech में फॉल करेगा और दूसरा सोचता है कि ये hate speech में फॉल नहीं करेगा और वो उसको फॉरवर्ड करता है, क्या उसकी भी वही लाइबिलिटी बनती है? ये एक तो आपने hate speech की बात की, उसको मैं ये कहूँगा क्योंकि जब तक कानून के अंदर क्लैरिटी नहीं है तो ये केस टू केस बेसिस पे डिपेंड करेगा और जो उसके ऊपर जो जुडिशियल वर्डिक्ट होगी उसके हिसाब से आपको चलना पड़ेगा।
हम्म
दूसरा मैं ये भी कहना चाहूँगा इसके साथ साथ जो अभी आ, हमारे बहुत सारे कॉलर्स ये प्रश्न उठा रहे हैं और उसकी और मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि बहुत सारी ऐसे भी हमारे पास whatsapp पे न्यूज़ आ जाती है जिसको हम कहते हैं कि फे, फेक न्यूज़ है। अब मैं Hate न्यूज़ की बात नहीं कर रहा, मैं फेक न्यूज़ की भी बात कर रहा हूँ।
जी, फेक की बात करें। हम्म
जैसे मान लीजिए कि मेरे पास whatsapp पे मैसेज आया कि यूनेस्को ने हमारे जो राष्ट्रीय गान है उसको दुनिया का सबसे अच्छा राष्ट्रीय गान माना।
जी जी।
अब ये ऐसा यूनेस्को ने मेरी जानकारी के हिसाब से कुछ नहीं किया है, ये भी एक फेक न्यूज़ है।
बिल्कुल। हम्म
क्या आप ऐसी फेक न्यूज़ के लिए किसी का प्रोसिक्यूशन करेंगे?
हम्म
नहीं।
नहीं
आइडिया ऐसी फेक न्यूज़ को फेक न्यूज़ को आगे नहीं बढ़ाना वो आपकी जिम्मेवारी बनती है, लेकिन इसके लिए कोई कानूनी कार्रवाई होगी ये आवश्यक नहीं है।
हम्म जी जी।
लेकिन अगर हम इस तरह की कोई फेक न्यूज़ कर रहे हैं जिसका नेचुरली हमारे social और कल्चरल कल्चर के ऊपर जो है इफेक्ट पड़ता है, तो इसके ऊपर कार्रवाई करने की डेफिनेटली आवश्यकता होती है।
हम्म हम्म
देखिए, एक किसी भी, मैं थोड़ा सा इसमें स्पष्टीकरण देना जरूर चाहूँगा।
जी
क्या एक फेक न्यूज़ है उसका प्रभाव क्या है, किस पे उसका इफेक्ट पड़ रहा है।
बिल्कुल।
अगर ये जो ये जो एग्जाम्पल Hate की भाषा में आता है, क्या उससे किसी को आप कोई क्षति पहुंचा रहे हैं कि नहीं, ये है सबसे इंपॉर्टेंट।
या Hate, जो उन्होंने Hate की, Hate content की परिभाषा क्या है? हम्म हम्म
क्या वो जो वंदे मातरम या वो जो राष्ट्रगान है
जी जी
हम्म
उसको यूनेस्को ने फर्स्ट प्राइज दे दिया, इससे किसी भी प्रकार से किसी व्यक्ति को कोई क्षति नहीं मिल रही है।
जी
उसी प्रकार से तुलसी वाले, उससे उस व्यक्ति को कोई क्षति नहीं मिली है, क्षति नहीं हुई है तुलसी पी लेने भर से।
जी जी हम्म हम्म
और लेकिन अगर कोई hate speech स्पीच में मेरे religious सेंटिमेंट्स को, मेरे ईश्वर को, मेरे अल्लाह को, मेरे भगवान को, मेरी कास्ट को जान के ये दिखाया गया है कि ये हीन भावना मेरे मन में आ रही है उस पर्टिकुलर चीज को पढ़ के या उसको देख के, तो वहां पे देखा जाएगा।
मेरी कास्ट को, कलर, क्रीड, हम्म हम्म जी
इसी का अवलोकन न्यायालय करता है। बस न्यायालय।
बिल्कुल बिल्कुल जी जितेंद्र जी।
आ, मेरा इसमें एक बहुत भिन्न विचार, और मैं अलग अलग सरकारी प्लेटफॉर्म से मैंने बोला है कि जब हम फेक न्यूज़ की बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली डेफेमेटरी content में मैं आपके साथ हूँ कि आप तुरंत कार्रवाई कीजिए, किसी की जान जा सकती है।
हम्म हम्म हम्म
पर अब क्या है कि ठीक है, ये बात सही है कि हमें प्रोसिक्यूट नहीं करना चाहिए कि इस तरह की बात है कि भारत का राष्ट्रगान सबसे बेहतरीन राष्ट्रगान है, पर आपने बहुत बार देखा होगा content आता है कि दो प्रधानमंत्रियों की फ़ोटो को चेंज कर दिया जाता है, डोनाल्ड ट्रंप की जगह किसी और की फ़ोटो लगा दी जाती है।
हम्म मॉर्फ मॉर्फ करके जो तमाम चीज़ें, जी
अब क्या होता है कि इसलिए मैंने कहा कि if it is organised with a attained objective, मतलब डिफाइंड ऑब्जेक्टिव कि ये चीज़ को हमको धीरे धीरे सोसाइटी में पेडल करना है, ऐसे फैक्ट्स जो एक लार्जर पब्लिक ओपिनियन को शेप करें, चुनाव प्रभावित करने वाली चीज़ें।
हम्म जी।
आज अगर आप ऐसी खबरें डालें कि you know Bharat की अर्थव्यवस्था नौ के दस से बढ़ रही है या ज़ीरो हो गई, शून्य हो गई, या कोई ऐसा बैंक ये बैंक दिवालिया होने वाला है और आप अपना अपना पैसा कर लें, इसमें किसी की जान नहीं जा रही, पर हो सकता है कुछ लोग विड्रॉ भी कर ले, लाइन भी लग जाए, पर जो एक नैरेटिव बनता है कि economy is in a tailspin, जिस तरह की आप भावनाएं पेडल करते हैं, आप हमें फिर धीरे धीरे आता है हमें सरकार बदलनी चाहिए।
इसमें पैसे, हाँ, हम्म जी
तो जब आप चुनाव प्रभावित करने वाला content डालते हैं तो I think ये सरकार की एक लार्जर जिम्मेदारी है। और अगर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, ऑर्गेनाइज रैकेट है, स्टेट स्पॉन्सर्ड हो सकता है पाकिस्तान चाइना से हो रहा हो, तो बहुत सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म
दूसरा, इसीलिए आप फेसबुक ने भी फैक्ट चेक करके फीचर लॉन्च करी है अपने अलग अलग पार्टनर से कि इस तरह की चीज़ें जो तुरंत जान नहीं ले रही पर प्रभाव उस पर डालती हैं, तो इंडिपेंडेंट फैक्ट चेकर उसको चेक करते हैं, अगर वो फेक है तो उसको फेक मार्क करते हैं और फेसबुक उस न्यूज़ को छिपा के लिख देता है कि आप पढ़ तो लें मगर ये न्यूज़ फेक साबित हुई है।
हम्म हम्म हाँ, फेक साबित हुआ। जी, कॉलर हमारे साथ आसाम से जुड़ रहे हैं मनोज, पूछिए मनोज जी।
हाँ मैडम, हेलो हेलो।
जी पूछिए, सुन पा रहे हैं हम आपको, पूछिए।
अच्छा मैडम जी, मैं सवाल था, मान लीजिए कोई अगर दूसरा कोई मेरे आईडी के ऊपर, फेसबुक आईडी के ऊपर अगर कोई दूसरा कोई आपत्तिजनक पोस्ट टैग करता है तो उसको मैं कैसे रोक सकता हूँ, और क्या उससे मुझे कुछ सजा हो सकती है क्या, उससे आपत्तिजनक कोई पोस्ट हो तो?
हम्म जी चलिए, आपत्तिजनक पोस्ट है, ये टैग हुए हैं उसमें।
आ, रोका जा सकता है। देखिए, मैं सबको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपने सिर्फ अपने बहुत क्लोज मित्रों को, परिवारों को, अगर आपने परिवार लोगों को ऐड किया है तो ठीक है, वो आपके वॉल पे पोस्ट करें। मगर अगर आप इस तरह के प्रोफेशन में कि जहां आपने रैंडम मतलब काफ़ी संख्या में फ्रेंड्स को ऐड कर रखा है जिनको आप पर्सनली जानते भी नहीं, तो फेसबुक में एक फीचर है सेटिंग्स में जाके कि अगर कोई व्यक्ति आपको टैग करे तो वो टैग आपकी वॉल पे तभी विजिबल होगा जब आप अप्रूव करेंगे। तो वो सेटिंग्स में जाके आप फीचर को एनेबल कर सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति आपको टैग कर जरूर सकता है, मगर वो आपकी वॉल पे तभी दिखेगा जब आप उसको अप्रूव करेंगे। तो जो आपने समस्या बताई उससे ये बचने का एक साधारण तरीका है।
और एक और चीज बहुत स्पष्ट है, आप डी टैग भी कर सकते हैं ना
हाँ
जी।
उसको इमीडिएटली, जैसे किसी ने टैग किया आप उसको डी टैग कर दीजिए,
और एक ऑप्शन ये भी है कि आप टैगिंग अलाउ करने का भी
हाँ, वही बंद कर दें।
वो वो सेटिंग बंद कर सकते हैं।
सेटिंग कर सकते हैं। जी बिल्कुल। देखिए एक हमारे पास मेल है, इसमें ये पूछ रहे हैं कि अगर हम सरकार के नीतियों के ख़िलाफ़ कुछ फेसबुक पे डालते हैं, क्योंकि हम अभी सेडिशन पर भी हम अगर चर्चा कर लें मल्होत्रा सर, तो आप जहाँ पर ऐसी बातें लिखते हैं जो कि किसी के हिसाब से वो एंटी नेशनल है, लेकिन आपके हिसाब से तो वो सरकार की नीतियों का विरोध है, ये कैसे फ़र्क होता है और सेडिशन के चार्जेस जो हैं वो किस तरह से लगते हैं?
हाँ
जैसा मैंने पहले भी कहा, केस टू केस बेसिस पे डिसाइड करने वाली बात है। अगर आप सिर्फ किस गवर्नमेंट की किसी पॉलिसी को क्रिटिसाइज़ करते हैं, क्रिटिसिज्म अपने आप में एक सेडिशन का केस नहीं बनता है।
हम्म जी।
गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म और देशद्रोह के लिए काम करना दो अलग अलग चीज़ें हैं।
हम्म जी।
गवर्नमेंट के क्रिटिसिज्म को आप देशद्रोह के कैटेगरी में नहीं डाल सकते हैं।
जी।
पॉलिसीज़ बनती हैं, अगर आप पॉलिसीज़ के क्रिटिसिज्म को भी उसमें डाल देंगे तो आप कहीं ना कहीं freedom of speech and expression के राइट को हनन कर रहे हैं, अनलेस आपने जो कानून बनाया हुआ है और उस कानून में जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है जब तक वो उसमें फॉल ना करे।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अगर आप देश के अगेंस्ट कोई बात कह रहे हैं तो वो देशद्रोह के कैटेगरी में फॉल करेगा।
हम्म जी।
गवर्नमेंट की पॉलिसी को क्रिटिसाइज करना अपने आप में देशद्रोह की कैटेगरी में नहीं आता, उसको आप रेगुलेट कर सकते
नहीं आता। जी जी।
अभिलाषा, मैं जी मैं ज़रूर बताऊंगा, एक बहुत एडिशनल information है इसमें,
सहवाग हमारे साथ जुड़ रहे हैं महाराष्ट्र से, उनके कॉल को ले लें, फिर आगे भी इस पर हम बात। जी हाँ जी। सहवाग जी पूछिए आप अपना सवाल।
जी ma'am, good good morning ma'am.
Good morning, पूछिए।
जी, एक्चुअली मेरा फेसबुक अकाउंट हैक हुआ है,
हम्म जी
तो मुझे क्या करना चाहिए, ये मेरा सवाल था। एक्चुअली कोई सेक्शन इसके लिए है कि इस पे पोस्ट भी कुछ पोस्ट हो रहे थे।
जी। जितेन, ये सवाल
जितेंद्र बताएंगे।
हाँ
काफ़ी मेल्स में भी है, हैकिंग हो जाता है और फिर बहुत ही आपत्तिजनक content उनके अकाउंट से आ जाते हैं।
आ, आ, हाँ, सो एक चीज़ ये आप कर सकते हैं कि या तो आप उस पहली बात तो आप अकाउंट को रिकवर करके हाथों हाथ उन तरह की चीज़ों को डिलीट करें।
हम्म
दूसरा काम, फेसबुक के अंदर हेल्प सेंटर है, अगर आप साइट में नीचे जाएंगे तो हेल्प सेंटर का ऑप्शन है, अब वहाँ आप रिपोर्ट करें कि आपके अकाउंट को हैक किया गया, तो वहाँ पे आता भी कि was your account misuse to post certain things, तो वहाँ जाके आप ज़रूर इन चीज़ों को रिपोर्ट करें ताकि कल को अगर कोई ऐसी सामग्री पोस्ट होगी जो आपके नॉलेज में नहीं है और उस पर कल को कोई कानूनी कार्रवाई हुई तो ये आपके डिफेंस के अंदर साबित मतलब काफ़ी काम आएगा कि आपने नहीं किसी और ने किया। दूसरी बात, अब बहुत बार ऐसा भी होता है कि आप उल्टा सीधा डाल के बाद में खुद कहते हैं मेरा तो हैक हो गया, तो स्पेशली पॉलिटिशियंस के अमोंग में बहुत मतलब कॉमन वो है कि उल्टे सीधे ट्वीट डालते हैं, बाद में बोलते हैं मेरा अकाउंट हैक हो गया था। तो ये जिम्मेदारी भी धंधा गोरख धंधा चल सकता है, मगर एक बार कानूनी कार्रवाई हुई तो जिम्मेदारी आपकी भी है, आप प्रूफ करें करें कि सच में अकाउंट हैक हुआ था।
जी। हम्म। हैक ही हुआ था। जी बिल्कुल। राधा कृष्ण है हमारे साथ गुजरात से। जी राधा कृष्ण जी पूछिए।
हाँ, मेरा सवाल ये है, जो अभी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है एक सौ तेईस ए उम्र कैद की सजा है, कितने लोगों को अब तक देश में इस सजा के अंतर्गत जेल में डाला?
जी जी।
दूसरी बात, बटन तो बटन ही होता है, बटन इतनी जोर से दबाओ कि उसकी उसका करंट है वो शाहीन बाग तक पहुंचे, या जो अनुराग ठाकुर जो हमारे वित्त मंत्री।
हम्म। चलिए, जो सेडिशन पर आपने सवाल पूछा है हम उसी पर जाते हैं। social media में कैसे जो देशद्रोह का जो पीके सर ने हमें समझाया।
देखिए, अभी सर ने बताया मैं कि सरकार की पॉलिसीज का कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म इसे कहेंगे, बिल्कुल अलाउड है।
जी। हम्म हम्म हम्म
आपको मैं बताता हूं, इसमें आ, सुप्रीम court की कई व्यवस्थाएं हैं। बलबीर सिंह का एक Judgement था जिसमें सुप्रीम court ने यह कहा था, आप अचंभित रह जाएंगे कि अगर किसी व्यक्ति ने कोई देश के विरोध में बात की है, मात्र उतने भर से देशद्रोह नहीं हो जाएगा।
हम्म जी।
उसका ओवर्ट Act होना चाहिए, एक्शन होना चाहिए, उससे लोग जो हैं, एक संप्रदाय, एक पब्लिक जो है वो प्रभावित होनी चाहिए, और वो उसके प्रभावित होने के बाद कोई इनएक्शन करें, कोई आगजनी करें, तब जाके देशद्रोह जैसी बड़ी चीज होगी।
जी।
यानी मैं एक बताता हूं, बलबीर सिंह वाले Judgement में सुप्रीम court ने कहा था, एक व्यक्ति ने भीड़ में कहा था खालिस्तान जिंदाबाद, तो देशद्रोह का मुकदमा चला।
हम्म हम्म
सुप्रीम court ने कहा मात्र कह देने भर से आप उसको लायबल नहीं करेंगे, वो देशद्रोही नहीं है जब तक वो जो लोग जिनको उस उन्होंने कहा था ये बात, उन लोगों ने इस चीज से प्रभावित होके कोई एक्शन ना किया हो तब तक।
हम्म जब तक एक्शन में कुछ ना आए। जी।
तो देशद्रोह एक बहुत बड़ा ऑफेंस है।
तो जो हम लगातार बात कर रहे हैं कि किसी भी बात का इम्पैक्ट क्या है, उस हिसाब से जो आपकी जो content है उसको देखा जाता है, तोला जाता है। social media में फेसबुक, whatsapp और ट्विटर के जरिए अशांति फैलाने के लिए Hate content लगातार पोस्ट किए जाते हैं, जिसकी विश्वसनीयता को बिना जांचे लोग साझा करने लगते हैं। ना सिर्फ content शेयरिंग बल्कि फेक न्यूज़ के प्रति भी सावधान रहने की ज़रूरत है।
दो हज़ार ग्यारह के आसपास असमीज़ के ऊपर कुछ Hate एस एम एस बेंगलोर के अंदर और एरिया में वहाँ पर र्यूमर की तरह फैले थे। लोग एस एम एस शेयर कर रहे थे और असमीज़ ने वो छोड़ना शुरू कर दिया था, बेंगलोर से पलायन शुरू हो गया था और सारे के सारे वापस जा रहे थे। रेलवे प्लेटफॉर्म पर भगदड़ मच गई थी, दो तीन लोग उस भगदड़ में मारे भी गए थे और ये सिर्फ दो दिन के अंदर हुआ था।
दो एक दिन पुलिस को लगा कि नॉर्मल है, कुछ इसमें खास बात नहीं है। दूसरे दिन लगा कि यार ये हो क्या रहा है, लोग एकदम से भागना शुरू कर दिया। उसका इम्पैक्ट आप देख रहे हो कि यदि मैं आपको एक एस एम एस करता हूँ कि आप ये छोड़ के चले जाइए वरना कल मैं आपको मार दूंगा, और आप एक फैमिली वाले हो, तो जाहिर सी बात है कि आप एक डिसीजन लोगे, भाई पचड़े में नहीं पड़ना, निकल जाते हैं। और उस चक्कर में हज़ारों लोग भागना शुरू हो गए और उसके बाद लॉ इन्फोर्समेंट कंट्रोल करना मुश्किल हो गया था। जब इन्वेस्टिगेशन किया गया कि एस एम एस आए कहाँ से, तो हमें ट्रेसेस मिले वियतनाम में, हमें ट्रेसेस मिले म्यांमार में, हमें ट्रेसेस मिले पाकिस्तान में। बाहर से एक बॉडी बड़ी आसानी से यहाँ पर इस हद तक माहौल ख़राब कर सकती है कि कोई लेना देना नहीं यहाँ पर, ना कोई पॉलिटिकल पार्टी इन्वॉल्व है, कुछ नहीं। वहाँ से एक सिर्फ मैसेज वायरल होता है और वो फैलना, एस एम एस था वो, अब तो whatsapp आ गया, उस समय तो एस एम एस पे ही कांड हो जाते थे। अब वीडियो है, अब इमेजेस हैं, अब इमोशनल वीडियोज़ हैं, बच्चों के हैं, जो ज़्यादा ड्राइव करते हैं, तो उसका इम्पैक्ट उससे हज़ार गुना ज़्यादा बढ़ गया। तो जो रिएक्शन है वो क्विक होता है। हमने ऐसे ऐसे ब्लाइंड केसेस में लोग पकड़े हैं जो प्रॉक्सी और वी पी एन के पीछे बैठ के काम कर रहे थे, उनको भी पकड़ना आसान होता है। यही होता है कि थोड़ा सा वक्त लग सकता है क्योंकि डेटा बहुत ज़्यादा होता है, एनालिसिस में टाइम लगता है और इन्फ्लुएंशियल लीडर्स तक पहुंचने में टाइम लग सकता है, लेकिन हम पहुंच सब तक जाते हैं, ब्लाइंड केसेस में भी पहुंचते हैं। तो इंटरनेट पर कोई छुपा नहीं, क्योंकि यदि आप ये वाला मैसेज डालते समय अपने आप को छुपा के रख रहे हो, पर आप पचास का मैसेज इंटरनेट पर कर रहे हो जो आपने ओपन वेब पर बिना अपनी आइडेंटिटी छुपाए किए हैं, मुझे सिर्फ मैचिंग करनी होती है और मैं आप तक पहुंच जाता हूँ। तो ऐसे जितने भी लोग हैं सोचते हैं कि उन्होंने एक टिकटॉक वीडियो डाला होगा कभी जहाँ पर आइडेंटिटी नहीं छुपाई होगी, पर फेसबुक content डालते समय थोड़ा स्मार्ट एनोनिमस बना लिया उसको, but I can find out कि दोनों जगह एक ही I P use हुआ था कभी ना कभी। तो इस तरीके से बहुत सारी टेक्निक्स हमारे पास होती हैं कि बंदा कितना भी स्मार्ट हो हम उस तक पहुँच जाते हैं।
तो आप चलिए कुछ मेल्स हम ले लेते हैं। के स्वाति हैं, वो लिखती हैं, आ, मुझे ये जानना है कि दो साल पुरानी आपत्तिजनक पोस्ट को लेकर भी क्या कार्रवाई हो सकती है? जितेंद्र जी।
आ, हाँ बिल्कुल। आप जैसे अभी अमित भी एक इंटरेस्टिंग बात कर रहे थे कि बहुत केसेस में ऐसा होता है कि देखिए साइबर के अंदर एट्रीब्यूशन बहुत डिफ़िकल्ट है।
हम्म
मैं यहाँ पे थोड़ा सा हमेशा डिसएग्री करूँगा कि जो नॉर्मल पीटी क्राइम्स हैं, जो किसी को आपने कॉल वॉल करके धमकी दिया, नंबर बदल लिया, ऑब्वियसली आप I P D R मंगाएंगे, आप I P trace करके लोगों को पकड़ सकते हैं।
हम्म
पर जो ऑर्गेनाइज क्राइम्स हैं, जहां आप इतने मतलब level of V P Ns use कर रहे हैं, टॉर यूज़ कर रहे हैं, या आप इंडिया के बाहर बैठ के फेक प्रोफाइल्स बना के ये सब पोस्ट कर रहे हैं, तो उनको ट्रेस करना, एट्रीब्यूट करना मुश्किल हो जाता है।
बहुत चुनौतीपूर्ण है वो।
दूसरा, हाँ, और एट्रीब्यूट होने के बाद उसको प्रोसिक्यूट करना भी is a bigger problem because an evidence collection, मतलब वो एक चैलेंज है।
जी। हम्म हम्म हम्म
तो बहुत बार क्या होता है कि आपने कुछ उल्टा डाला, आपने पुलिस में एफ I R में वक्त लगा और इन्वेस्टिगेशन के अंदर डेढ़ दो साल लग गए, और दो साल बाद जब आप पकड़े गए तब आप ये नहीं कह सकते कि तो मैंने दो साल बाद डाला था। आप क्राइम आज करें, मर्डर आज करें, और आप पकड़े अगर सौ साल बाद भी, सज़ा तो होगी होगी।
हम्म जी, यानी ये जो इनका सवाल था उसमें भी यही बात है।
नहीं, बिल्कुल कानूनी तौर पे
जी।
बिल्कुल,
मैं मैं फिर से थोड़ा सा भिन्न हूँ जितेंद्र जी से।
हाँ।
एक चीज़ होती है जिसे कहते हैं लिमिटेशन।
हम्म हम्म
लिमिटेशन लॉ है, वो स्पष्ट करता है कि कब से कब कितने समय बाद आप एक चीज को, लेकिन क्या होता है कि आ, social media की जो पोस्ट्स हैं उनको हम क्या करते हैं, वो तो जीवित रहती हैं, वो उसका लिमिटेशन किसी भी, जब भी आप देखेंगे लिमिटेशन लिमिटेशन रीअकर हो जाएगा।
जी जी। जी।
लेकिन अगर कोई पोस्ट दो साल पहले डाली गई है और फिर निकाल दी गई है और हटा दी गई है, social media पे नहीं है, उसके लिए लिमिटेशन पीरियड के बियॉन्ड जाके आप प्रोसिक्यूट नहीं कर
हम्म हम्म
आ, मैं
सकते।
नहीं कर सकते।
ये बिल्कुल सही है बात।
एक इसमें छोटा सा डिफरेंस करूंगा। जो प्रॉपर्टी मैटर्स हैं, आपको किसी की विल को चैलेंज करना है, आपको किसी की उसको उस पर लिमिटेशंस कोर्ट्स में
जी। हाँ, वो उसमें लिमिटेशन है।
क्रिमिनल लॉ में
अलाउ है, पर
जी
लिमिटेशन का सवाल
कोई भी ऐसी इन्वेस्टिगेशन, स्पेशली जो टेक्नोलॉजी बेस्ड इन्वेस्टिगेशन हैं जहाँ इन्वेस्टिगेशन is a challenge, तो लिमिटेशन का लॉ तब अप्लाई होता है जब जब प्रोसिक्यूशन के पास एविडेंस आने के बाद उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं करी, उसके ऊपर सोते रहे।
जी। हम्म हम्म हम्म
कन्हैया का केस आज इस पर लिमिटेशन अप्लाई नहीं हो सकता because पेंडिंग है।
नहीं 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 नहीं, आप बिल्कुल गलत कह रहे हैं।
आप कॉन्डोनेंस ऑफ डिले डाल के किसी
नहीं नहीं नहीं
हम्म
भी, सर ये बहुत सारे जजमेंट्स और ये ये
नहीं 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 नहीं
चलिए हम कुछ
पहला आर्ग्यूमेंट
बहुत सारे Judgement
कॉलर्स को ले लें, उनके
आता है,
स्पष्ट जी।
समाधान की ओर बढ़ें। गोविंद है हमारे साथ। गोविंद जी पूछिए आप अपना सवाल।
कन्हैया में खत्म हो चुका इन्वेस्टिगेशन।
हाँ जी, नमस्कार मैडम।
जी
और पैनल में जितने भी लोग हैं मैं उन सबका सुन रहा हूँ ये चर्चा।
जी सुन लेते जी। हम्म हम्म
मेरा सवाल बेसिकली ये है कि यहाँ पे जो भी एक्सपर्ट बैठे हुए हैं वो सारे एक्सपर्ट अपना एक ओपिनियन दे रहे हैं, वो सुप्रीम court के लॉयर्स हैं, वो अपना एक ओपिनियन दे रहे हैं और वो उस तरह की बात कर रहे हैं जब कोई भी व्यक्ति इस तरह के केस को लेके जुरिस्डिक्शन जुडिशरी की सपोर्ट के लिए हेल्प के लिए जाएगा, उसके बाद फिर वो उसमें क्या इंटरप्रिटेशन जज निकालते हैं, कुछ दूसरा इंटरप्रिटेशन कोई और निकालता है, then it will be happen.
जी
But सरकारी गाइडलाइन, क्योंकि आप ये देखिए कि आज इतना misuse हो रहा है social media के प्लेटफॉर्म्स का, चाहे वो फेसबुक हो चाहे वो whatsapp हो, उसका निन्यानवे परसेंट केसेस में misuse कर रहे हैं लोग, उसका एक दो या हार्डली दस परसेंट उसका यूज हो रहा है जो कि प्रोडक्टिव चीजों के लिए हो रहा है।
जी
तो सरकार को तुरंत एक कोई गाइडलाइन ऐसी चाहिए और उनकी जिम्मेदारी तय करनी चाहिए जो social प्लेटफॉर्म के लिए इंपॉर्टेंट लोग हैं, जो चलाते हैं whatsapp वाले लोग।
बिल्कुल गोविंद जी, आपकी बात से सहमत हूँ मैं, और क्योंकि Legal शो है हमारा, कानूनी तौर पे हम जागरूक करते हैं आपको, इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि न्यायालय हमारे इन मसलों को कैसे इंटरप्रेट करती है वो हम आप तक बात को समझाएं। लेकिन इनकी बात से लेते हुए जितेन, एक बहुत अहम सवाल है। कई लोग हमें ये मेल करते हैं कि जब वो साइबर क्राइम को कॉन्टैक्ट करते हैं कि हमारी तस्वीर का फ़ायदा उठाया गया या हमारी हैकिंग किया गया, लड़कियां बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं इसमें, तो वैसा रिस्पांस नहीं है।
एफ I R नहीं होती। हाँ जी,
क्या बहुत ज़्यादा अभी तकनीकी तौर पे हम नहीं दुरुस्त हुए हैं या क्या कंस्ट्रेंट किया है?
नहीं, इसमें तीन कारण हैं। एक तो है स्किल्ड मैन पावर की कमी है, पुलिस ऑलरेडी स्ट्रगल कर रही है, they are you know understaffed, specially जहाँ टेक्नोलॉजिकल मैटर्स के अंदर।
जी।
दिल्ली में तो फिर भी अभी एक बहुत अच्छी लैब द्वारका के अंदर बनी है और they are like reasonably staff, तो वो लोग इसके ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं, पर बाकी जगह ऐसा नहीं है। दूसरी बात जो मैं आपको बात बता रहा हूँ, अट्ठानवे परसेंट केसेस के अंदर एट्रीब्यूशन नहीं हुआ है और दो परसेंट जिनके अंदर एट्रीब्यूशन हुआ उसके अंदर भी less than ten percent prosecution है।
हम्म नहीं होते।
तो जब आपको पता है कि अंत परिणाम क्या है तो पुलिस वालों का भी मोटिवेशन कहीं ना कहीं टूटता है कि मैं कार्रवाई इतना समय लगेगा, उसमें कुछ होना जाना है नहीं।
हम्म
तीसरा, जो इस समय नब्बे परसेंट कंप्लेंट्स जो across India cyber crime cells को मतलब क्लॉक कर रही हैं वो फाइनेंशियल फ्रॉड्स की हैं।
हम्म
ओ टी पी फ्रॉड हो गया, पैसा चले गया, हज़ार रुपये चोरी कर गए।
जी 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 हम्म हम्म
तो ये अट्ठानवे परसेंट जो छोटे फ्रॉड्स हैं ये इतना टाइम ले जा रहे हैं कि जो मेजर क्राइम्स है, जो इम्पर्सनेशन हो गया लड़के, वो नहीं हो रहा है।
इस तरह के। जी
जितेंद्र जी ने बताया, मल्होत्रा जी ने बताया कि क्या प्रिकॉशंस रखनी, ये बता रहे हैं हम लोग, और ये बहुत महत्वपूर्ण है।
ये ये बताना बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल। हम्म
इसीलिए एक बार मैं आपसे अनुरोध करूंगा, आप प्लीज बताइए कि कितना महत्वपूर्ण है अपने आप में ये देखना कि क्या आप प्रेषित कर रहे हैं, क्या बहुत जिम्मेदारी का काम है।
कितने जिम्मेदार हम हैं। जी, आई के एस सिंह लिख रहे हैं, मल्होत्रा जी ये सवाल बहुत ज़रूरी है।
देखिए,
वो लिख रहे हैं कि गवर्नमेंट सेक्टर एम्प्लॉयज़ जो हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक में एम्प्लॉयज़ हैं, अगर वो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज़ करते हैं, are government employees bound by any code of conduct for posting on social media?
Yes, I think ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। चाहे वो बैंक एम्प्लॉय हैं, चाहे वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, जो देश का नॉर्मल कानून है जो बाकी सिटीजन्स पे लागू होता है वो उन पर भी लागू होता है।
Hmm hmm
In addition to this, government servants are bound by the conduct rule which is framed for the government servants, and under that con- uh, conduct rule कोई भी गवर्नमेंट सर्विस जो है सर्वेंट जो है वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज को ओपनली कहीं भी क्रिटिसाइज नहीं कर सकता।
hmm hmm
अगर वो करता है तो वो कंडक्ट रूल का वायलेशन करता है, उसकी इस इसमें उसकी फ्रीडम का कहीं भी हनन नहीं होता।
हम्म जी। हम्म
अगर वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करना चाहता है, he can go out of the government and criticise the government policy, उस पर कोई बार नहीं है।
hmm हम्म
लेकिन जब तक वो गवर्नमेंट सर्वेंट है उसकी ड्यूटी है to carry out the government policies, और अगर वो उसको वायलेट करता है तो कंडक्ट रूल का वायलेशन करता है और उसके ऊपर कार्रवाई हो सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म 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 जी।
सर बड़ी इंटरेस्टिंग इंटरप्रिटेशन इसके अंदर है।
जी।
दो साल पहले, ढाई साल पहले एयर इंडिया के कुछ एम्प्लॉयज़ ने एक क्लोज फेसबुक ग्रुप बनाया।
हम्म
It's not a public group, एक एम्प्लॉयज़ का आपस में पच्चीस पचास लोगों का ग्रुप।
जी
उसमें एक पायलट ने मैनेजमेंट की कुछ पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज़ किया, उन्हें सस्पेंड किया गया।
जी। हम्म
ये देखिए, ये अगर हम इसमें हमें बहुत केयरफुल रहना है कि आ, हम गवर्नमेंट एम्प्लॉय जरूर, हम गुलाम नहीं हैं, हम सेवा कर रहे हैं, गुलामी नहीं कर रहे।
हम्म लेकिन अगर हम कॉन्ट्रैक्ट के तहत
तो एक क्लोज ग्रुप के अंदर, क्लोज group
देखिए, sharing the
किसी कंपनी के साथ
के अंदर
sharing the views within the close
काम कर रहे हैं।
group,
group of the employees,
हम्म
हाँ, स्पेशली ना इरा या हाँ
जो आप कह रहे हैं मुझे उसमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन मैं कह रहा हूं जब आप उन्होंने कहा है कि आप उसको फेसबुक पे डाल रहे हैं,
हाँ, पब्लिक
नहीं नहीं नहीं, अब वो
आप उसको उसको
डोमेन में नहीं।
फेसबुक के, अब यही शायद मुझे लगता है कि सरकार भी थोड़ा समझे कि
पब्लिक डोमेन में ला रहे हैं।
हम्म
फेसबुक पे वॉल पे पब्लिकली डालना और ग्रुप्स के अंदर, प्राइवेट ग्रुप के अंदर डालना, ये हाँ रेगुलेशन की जरूरत है।
मुझे मुझे लगता है इसमें अभी बहुत नियमन की ज़रूरत है और उसकी ओर सरकार बढ़ रही है। आ, कौशल हमारे साथ दिल्ली से जुड़ रहे हैं। कौशल जी, आप पूछिए अपना सवाल।
हाँ हाँ जी मैम, मेरा सवाल ये है कि सी ए ए के खिलाफ बहुत सारे प्रदर्शन हो रहे हैं और जिसके तहत लोगों में बहुत सारी गलत भावनाएं जा रही है, समाज में डिफरेंस पैदा हो रहा है।
देखिए ये चीज, ये सारी भावनाएं और ये सारी चीजें कौशल जी सुप्रीम court के आगे हैं और आ, मुझे नहीं लगता कि इससे किसी चीज से भ्रमित होने की आवश्यकता है।
बिल्कुल, ये बहुत सारी भावनाएं हैं लोगों की।
सुप्रीम court इसमें Judgement देगी और उसके बाद परिपक्वता आ जाएगी।
जी बिल्कुल। आ, सर hmm
नो, संजय जी ने जैसा बताया, I think C A A को लेकर के जितने भी कुछ हो रहा है, एक बात हर एक सिटीजन को ये जानने की ज़रूरत है कि ये पार्लियामेंट ने एक कानून पास कर दिया है।
पास किया है।
हम्म
अगर आप उसका विरोध करना चाहते हैं, पीसफुल विरोध हो रहा है, उसमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन अगर आप वायलेंट प्रोटेस्ट करते हैं तो उसके लिए जो भी कानूनी कार्रवाई होगी वो की जाएगी।
वॉलेंट प्रोटेस्ट तो कोई भी कोई वो,
और सेकेंडली, क्योंकि अगर कानून पास हो जाने के बाद ये कानून देश में लागू होगा और अगर किसी को आपत्ति है तो वो court में जा सकता है। court में ऑलरेडी लिटिगेशन पेंडिंग है, उस पर court जो व्यू
और court उसको एक सौ
जी
लेगी।
एक सौ चौवालीस पिटीशंस हैं पेंडिंग, और वो देख अगर court देखती है कि ये जो संविधान के खिलाफ है तो उसको अल्ट्रा वायरस किया जाएगा।
जी जी
मुझे लगता नहीं कि इस मुद्दे में ज्यादा कुछ बचा हुआ है, पता नहीं क्यों ये चल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी बिल्कुल। आ, ये देखिए एक और आ, मेल है हमारे पास, इसमें इन्होंने कहा है कि आ, मेरा डेट ऑफ बर्थ, तस्वीर, सारी चीज़ें के हाँ नेट पर है, फेसबुक में ऐसे दो तीन प्रोफाइल्स हैं और मैं आ, क्या करूं, मैंने मेल किया है फेसबुक को और जितनी भी उनके प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर आ, मैंने कंप्लेंट किया है, लेकिन अभी तक वो आईडीज़ हटे नहीं हैं।
नेट पे है।
क्या मैं कुछ मिस कर रही हूँ? जी जितेन।
आ, हाँ, अगर आपको जो फेसबुक को अपने पर्सनल प्लेटफॉर्म से खुद रिपोर्ट करना है तो कार्रवाई ज़्यादा जल्दी होगी। उन प्रोफाइल्स में आप जाके इम्पर्सनेशन का स्पेसिफिक चार्ज लगाइए और इम्पर्सनेटिंग मी, मतलब जो अगर आप खुद कंप्लेंट करें तो कार्रवाई जल्दी होगी। अगर आप किसी थर्ड पार्टी के थ्रू करवा रहे हैं तो मुश्किल है। पर अगर आप एक पब्लिक सेलिब्रिटी हैं, अगर आप एक पॉलिटिशियन हैं और किसी ने अगर आपका फ़ैन पेज बनाया है तो उसमें कार्रवाई नहीं होगी।
जी जी, अगर फ़ैन पेज है तो उस पर कार्रवाई नहीं होगी।
तो हाँ,
ठीक है। आ, एक मेल है, आ, ये आ, अनीता लिखती हैं कि आ, मॉर्फ करके लगातार कोई अश्लील content मुझे भेज रहा है, बल्कि ये एक दो जगह पोस्ट भी है, मेरे कुछ दोस्तों ने मुझे बताया है, मुझे क्या करना चाहिए? जी
तुरंत, हाँ तुरंत पुलिस कार्रवाई।
देखिए इस पे इस पे तो बल्कि एक दिल्ली पुलिस की एक हेल्पलाइन नंबर है, और अनीता क्योंकि महिला हैं, महिलाओं के लिए बहुत स्पष्ट तौर पे हमारी सरकार ने इसके लिए प्रावधान किया है।
हम्म हम्म
पुलिस बहुत तेजी से उस पर एक्शन लेगी, जहां से वो content आया है उसको ढूंढ के उस व्यक्ति को पकड़ा जाएगा, और मुझे नहीं लगता कि ये ज्यादा समय लेने वाली चीज है
आ,
जी
पुलिस को।
एक एम एच ए ने अभी एक पोर्टल लॉन्च किया है स्पेशली फॉर वुमेन एंड इस तरह के क्राइम के लिए, cyber crime dot gov dot in, और सारी एजेंसीज उसमें मिलकर काम कर रही हैं।
जी जी हम्म
आप किसी भी स्टेट में, किसी भी ज़िले में कहीं भी बैठे हो, आपको पुलिस थाने जाने की ज़रूरत नहीं है। आप उस पोर्टल पर जाके cyber crime dot gov dot in पर जाके आप रिपोर्ट लिखवा दीजिए। ज़रूरत होगा तो आपको कॉल भी आएगा और ऑटोमेटिकली आपकी कंप्लेंट को कंसर्न थाने में भेज के रिपोर्ट कर दिया जाएगा। आपको कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल, और हम भी आपको लगातार उस नंबर के बारे में, हेल्पलाइन नंबर के बारे में भी जानकारी दे रहे हैं, आप स्क्रीन्स पे देखिएगा। एक मेल है हमारे पास, कविता जग जगताप लिखती हैं कि आपके कार्यक्रम को देख रही हूँ, बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि जब हम फेक न्यूज़ किसी प्रतिष्ठित न्यूज़ चैनल पर देखते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। हम जानते हैं, हम उस इलाके में रहते हैं, फिर हमें मालूम है कि ये गलत न्यूज़ दिखाया जा रहा है, आ, लीगैलिटी, Legal फ्रेमवर्क के तहत क्या हम एक्शन ले सकते हैं सर?
देखिए, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया है और अगर कोई व्यक्ति समझता है कि media के अंदर कोई गलत न्यूज़ आ रही है, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया को उसके अगेंस्ट में शिकायत की जा सकती है और उस शिकायत के बाद प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया जो है, जो उनको उनको अधिकार दिए गए हैं उसके अंदर, उस एजेंसी के अगेंस्ट, उस प्रेस न्यूज़ के अगेंस्ट में जो है कार्रवाई कर सकती है।
जी, हम्म यहाँ पे टीवी आ जाता है, हम शायद सिर्फ social media, इंटरनेट को ज़्यादा हम डिस्कस
ज़्यादातर
नहीं, आपने
कर रहे हैं।
आजकल
अगर
पेपर की बात की इसलिए मैंने कहा।
जी, टीवी और पेपर।
अगर अगर टेलीविजन वाला है तो आपको दो काम करने चाहिए।
जी
जैसा सेकंड ये करना चाहिए, पहला इमीडिएटली उस टेलीविजन चैनल को आपको रिपोर्ट करना चाहिए कि ये गलत चीज़ है, गलत है।
जी
आप फिर आप इंटरनेट से इमीडिएटली उनके टेलीफोन नंबर्स और ईमेल आईडी मिल सकते हैं, वहाँ पे आप शिकायत कीजिए और अगर वो नहीं इस चीज़ पे कोई ध्यान देते हैं तो आप प्रेस काउंसिल पे भी शिकायत कर सकते हैं।
हम्म हम्म आ, एक मेल है, उन्होंने अपना आइडेंटिटी छुपाया है और कहा है हमारा नाम नहीं लीजिए। ये कह रहे हैं कि इनका एक मॉर्फ्ड वीडियो, अश्लील वीडियो बनाकर डाला गया। इन्होंने खुद जांच करके और प्रूव किया है लैब के थ्रू कि ये फेक है, लेकिन इन, इन्हें फ़िलहाल सस्पेंड कर दिया गया है। कैसे इन्हें राहत मिल सकती है जितेंद्र? ऐसे दो तीन हमारे पास मेल आए हैं।
आ, शायद जो इन्होंने मेल लिखा है मैं उन्हें पहचान पा रहा हूँ, गलत है। अगर अगर एक फेक वीडियो के कारण और अगर किसी को सस्पेंड किया गया है, मुझे लगता है गलत है। और एक चीज़ मैं कहूँगा कि हिंदुस्तान में बहुत सारी प्राइवेट लैब्स भी हैं, आप एक बार प्राइवेट वहाँ से रिपोर्ट लगा के आप मेरे ख्याल से अदालत का रास्ता ले सकते हैं।
और ऐसा अगर इस ये उनको फेक वीडियो प्रूफ कर देते हैं वो, तो उनका रिस्टोर किया जाएगा।
जी, जी,
ये न्यायालय की व्यवस्था है ऐसी, गलत ग्राउंड पे आप किसी को जॉब से नहीं निकाल सकते।
हम्म अगर एक्शन लिया गया है तो
जी हाँ,
गलत है, गलत है।
उन्हें राहत मिल सकती है।
बिल्कुल मिलेगी।
अब जल्दी जल्दी अगर कुछ मोटी बातें हम कर लें, डूज एंड डोंट्स जो हम लगातार अपने दर्शकों को बता भी रहे हैं, आप लोगों की चर्चा के दौरान आपने बताया। सर, क्या आ, सबसे ज़्यादा किन बातों को जहन में रखना चाहिए जब हम social media पर होते हैं?
देखिए, social media को रेगुलेट करने के लिए आज की तारीख में कोई डेडिकेटेड कानून नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे यहाँ कानूनी व्यवस्था नहीं है।
हम्म हम्म
कानूनी व्यवस्था है, उसके अंदर आप कार्रवाई कर सकते हैं, लेकिन उससे भी अधिक आवश्यकता है कि जो लोग इसके विक्टिम हैं, सबसे पहले तो ये बात है कि अधिकतर विक्टिम हैं वो इसको रिपोर्ट ही नहीं करते हैं, जिससे इस तरह की न्यूज़ डालने वालों को एनकरेजमेंट मिलता है।
हम्म हम्म
मैं समझता हूँ उसको तुरंत रिपोर्ट करना चाहिए।
हम्म
और हमारी जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है वो भी उतनी सेंसिटिव नहीं है जितना कि उनको होना चाहिए।
जी हम्म
या तो उनके पास उस तरह की टेक्निकल एक्सपर्टीज़ अवेलेबल नहीं है, और अगर अवेलेबल है कुछ सेक्टर में तो जितनी तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए जितना एक्सपेडिशियसली उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए वो कार्रवाई नहीं होती है।
जी
मैं समझता हूँ एनफोर्सेबिलिटी जो है वो और अधिक इंपॉर्टेंट है।
और होनी चाहिए। जितेंद्र, किस तरह से साइबर लॉ जो है वो उसको हम और मजबूत बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, जो सवाल अभी सर ने उठाया?
देखिए, एक तो जो ये social media कंपनीज हैं उनको रेगुलेट करना होगा। और जो डेटा प्राइवेसी बिल आ रहा है उसमें स्टैगर्ड मैकेनिज्म आया, जो हमने सजेशन दिया भी था कि एक स्टार्टअप जिसके पाँच हज़ार दस हज़ार कस्टमर हैं या social media प्लेटफॉर्म है, उसकी तुलना आप पाँच पचास करोड़ वाले फेसबुक से ना करें, उसकी फेसबुक की जिम्मेदारी ज़्यादा होगी और वो भाग नहीं सकता और वो पेनल्टीज भी उसके हिसाब से ग्रेडेड होनी चाहिए।
जी। हम्म नहीं करें। जी। हम्म
दूसरा, एक जो ये कहीं ना कहीं मतलब डिवाइसिव एटमॉस्फेयर पैदा करने वाला ये hate speech का जो प्रॉब्लम आ रहा है, आप टेक्नोलॉजी के द्वारा मॉनिटर भी कर पाएंगे। I am sure कानून है तो प्रोसिक्यूट में भी आप लॉन्च कर सकते हैं, मगर समस्या रोकने में तभी होगा जब लोग इससे बचे।
जी।
और मुझे लगता है जो वेरीफाइड हैंडल्स है, स्पेशली पॉलिटिकल पार्टीज़ के हैंडल हैं, आप सबसे अपील है कि कम से कम आप डिवाइसिव content पोस्ट करने से बचे, because हो सकता है कि आप में से एक पॉलिटिकल पार्टी का एक व्यक्ति पोस्ट करे और उसके हज़ारों लाखों फॉलोवर फिर जो फॉलो करते हैं, वो जो एटमॉस्फेयर विशिएट होता है, मुझे लगता है कि उसकी उनकी जिम्मेदारी ज़्यादा है।
हम्म उसका बहुत ज़्यादा। संजय जी, जल्दी से, कितना गंभीर है ये मामला, सज़ा कैसे है? और हम्म
देखिए, कानून की व्यवस्था मैं बड़े पुष्टि के साथ कहना चाह रहा हूं कि कानून की व्यवस्था है। I P C के प्रोविजंस जो कि पहले बने हैं उनको आज के परिप्रेक्ष्य में पूर्णता लागू किया जा रहा है और जो नए कानून साइबर I T act दो हज़ार का जैसा बताया गया वो भी क्रिमिनल ऑफेंसेस दे रहा है, उसमें बहुत पनिशमेंट के वो है।
जी। पूरी तरह से लागू है। हम्म जी।
लेकिन इन सब के साथ होते हुए भी व्यक्ति को बड़ी जिम्मेदारी के साथ social media का इस्तेमाल करना चाहिए।
हम्म
जो भी आप प्रोपोगेट कर रहे हैं, जो भी आप पोस्ट डाल रहे हैं, आपको बहुत बहुत जिम्मेदारी के साथ करना चाहिए।
हम्म
ये एक सब जो चैरिटी बिगिंस एट होम, आपको शुरुआत से ही देखना है कि आप किसी किसी भी झमेले में ना पड़ें।
जी बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण बातें आप सभी ने कही। संजय जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। जितेन, आपका भी शुक्रिया, बहुत अहम बातें social media से जुड़ी हुई आपने बताई। सर, एक नागरिक के तौर पे हमारी क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए, मल्होत्रा सर, वो आपने बहुत बेहतरीन ढंग से हमें बताया। जितने भी हमारे कॉलर्स हैं, आपका शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि एक बेहतर ढंग से समझ पाए होंगे हम कि कैसे social media पर हमारी जिम्मेदारी बहुत अहम होती है। हम प्यार बांटें, एकता बांटें, लेकिन आ, किसी भी तरह से नफ़रत social media पर ना बांटें। ये हमारी जिम्मेदारी है, नैतिक जिम्मेदारी और आ, एक नागरिक के तौर पर हमारी जिम्मेदारी है। उम्मीद है आपको हमारा आज का शो पसंद आया होगा। अगले हफ्ते क्योंकि हम इंटरनेशनल वुमेंस डे सेलिब्रेट करेंगे, तो महिला दिवस पर हम जानेंगे कि महिलाओं का उनके संपत्ति पर, पैतृक संपत्ति पर क्या अधिकार है। तो आ, आ, हमारे साथ महिलाएं होंगी पैनल में और आप जुड़िएगा हमारे साथ, बताएंगे आपको आपके अधिकार। फिलहाल Aapka Kanoon में इतना ही। नमस्कार।